नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। आज मैं अपने इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि options क्या होते हैं, Call option, PUT option जो अक्सर हम मार्केट में सुनते हैं, उन्हें आज हम इस वीडियो के माध्यम से फंडामेंटली समझेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you दोस्तों। तो चलिए, फॉरवर्ड और फ्यूचर्स क्या होते हैं। Future कॉन्ट्रैक्ट बेसिकली ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें मैं डिसाइड करता हूं कि आज से एक महीने या दो महीने बाद एक फ़िक्स प्राइस में कोई शेयर मैं ख़रीद लूँगा। यानी मैं उसमें ये कहता हूँ कि अगर आज एक जनवरी है तो एक मार्च को मैं एबीसी कंपनी का शेयर सौ रुपये में ले लूँगा, चाहे उसका दाम अस्सी रुपये हो या एक सौ बीस रुपये हो। लेकिन सेलर के साथ मैंने एक future कॉन्ट्रैक्ट किया है जिसमें कि मैंने उसे ये वादा किया है कि दो महीने बाद मैं सौ रुपये में उससे ये शेयर खरीद लूँगा, चाहे उसका दाम अस्सी रुपये हो या एक सौ बीस रुपये हो। ऐसे में मेरे पास दो options होते हैं कि एक मार्च के पहले पहले मैं या तो उसके साथ जो कॉन्ट्रैक्ट किया है, जिसे मैंने टोकन से टोकन के थ्रू किया था, उस कॉन्ट्रैक्ट को मैं किसी और को बेच दूं, यानी कि मुझे वो दो महीने के बाद ख़रीदना ना पड़े, या फिर दो महीने बाद सच में मैं उससे वो शेयर ख़रीद लूँ। Future में ऐसा नहीं हो सकता कि आप एक मार्च तक जो टोकन या कॉन्ट्रैक्ट किसी और को बेचा भी नहीं और एक मार्च को आपने जिसके साथ वो कॉन्ट्रैक्ट किया वो मना कर दो अब कि मैं नहीं लूँगा, अब तो दाम अस्सी हो गया है, मैं वो सौ रुपये में वो शेयर नहीं लूँगा। Future contract future contract binding होते हैं। अगर आपने वो कॉन्ट्रैक्ट किसी और को नहीं बेचा तो options कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? ऑप्शन और कॉन्ट्रैक्ट और future कॉन्ट्रैक्ट में बेसिकली यही फ़र्क होता है कि ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट बाइंडिंग नहीं होते कि आपके पास एक मार्च को ऑप्शन रहेगा, आपकी मर्जी रहेगी कि आप उस शेयर को सौ रुपये में ख़रीदें या ना ख़रीदें। तो आपने ये कॉन्ट्रैक्ट किया था दो दिन पहले कि मैं एक मार्च को एबीसी कंपनी का शेयर सौ रुपये में ख़रीद लूँगा, इसका आपने ऑप्शन लिया था, future नहीं। तो एक मार्च को अगर उस कंपनी का शेयर अस्सी हो गया तो ये आपके पास ऑप्शन रहेगा कि आप उसे ख़रीदें या बेचें। तो ऐसे में आप क्यों ख़रीदेंगे उस समय जब बाज़ार में माल अस्सी रुपये में बिक रहा है तो आप सौ रुपये में क्यों ख़रीदें? तो बेसिक यही future और ऑप्शन में डिफरेंस है। तो future होता क्या है उसे मैं एक बहुत ही आसान example से आपको समझाता हूँ। इमेजिन करिए कि आपको कोई एक कार ख़रीदनी है, आप शोरूम गए, आपको कार पसंद आई, लेकिन उस कार का आपको रेड कलर चाहिए, अभी ही चाहिए, दस पंद्रह दिनों चाहिए, क्योंकि आपको कहीं से पता चला है कि जीएसटी का दाम बढ़ने वाला है या जीएसटी का टैक्स बढ़ने वाला है, अगले महीने से कारों पर टैक्स बढ़ने वाला है, तो अगले महीने कार महंगी हो जाएगी, तो इसलिए मुझे अभी ख़रीदना है। लेकिन शोरूम वाला कहता है कि इस कार का सफ़ेद रंग अवेलेबल है, लाल रंग अगले महीने तक आ पाएगा। तो अब आप फंस गए। अब आप क्या करोगे? या तो इस महीने आप या तो सस्ती सफ़ेद कार खरीद लो या अगले महीने के लिए आप रुको, लेकिन तब जीएसटी बढ़ने के चांसेस हैं, आपको कार का दाम बढ़ जाएगा और आपको कार महंगी मिलेगी। ऐसे में आप शोरूम वाला आपको एक ऑप्शन देता है कि आप आज मुझे दस हज़ार रुपये और इस दे दो और इस कार की बुकिंग कर लो। तो क्योंकि आपकी बुकिंग आज की हो रही है तो जीएसटी भी आपको आज के दाम पे ही मिलेगा। एक महीने बाद चाहे कितना भी जीएसटी बढ़े, मैं आपसे आज का जो कॉन्ट्रैक्ट है वही लूँगा। तो आपका काम हो गया, आपको पसंद का कलर भी मिल रहा है, आज का दाम भी मिल रहा है। तो आप दस हज़ार रुपये देकर, बुकिंग अमाउंट देकर आपने उसको बुक कर दिया। एक महीने बाद आपके दोस्त की कही हुई बात गलत निकलती है और जीएसटी बढ़ता नहीं, ये घट जाता है। तो इनफैक्ट कार तो बीस हज़ार रुपये सस्ती थी, लेकिन आपने तो पिछले महीने बुकिंग कराई थी। तो जिस समय आपको शोरूम वाले ने क्या बोला था कि आपको पिछले महीने वाला ही दाम मिलेगा, तो आप पिछले महीने दाम था पाँच लाख रुपए, अब दाम हो गया चार लाख अस्सी हज़ार और आपने दस हज़ार रुपये ऑलरेडी दिए हुए हैं। यानी पिछले महीने का अगर आप दाम खरीदते हैं तो पाँच लाख आपने दस हज़ार दिए हुए हैं, तो आपको चार लाख नब्बे हज़ार और देने और आपको वो गाड़ी मिल जाएगी। लेकिन अगर आप आज ही खरीदते हैं तो आपको चार लाख अस्सी हज़ार में मिल रही है। तो आपके पास दो ऑप्शन है, आप या तो पिछले महीने जो बुकिंग अमाउंट दिया हुआ है उसमें चार लाख नब्बे हज़ार दे के कार ले लें, या फिर आप वो दस हज़ार रुपये जो आपने बुकिंग अमाउंट दिया उसको भूल के आज चार लाख अस्सी हज़ार दे के नई कार ले लो। तो ये example आपको समझ आया। इसे ही हम इसे ही हम शेयर के example समझते हैं, जिससे कि options आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ये तो दस हज़ार रुपये की यह बुकिंग अमाउंट था, आप बस इतना जान लीजिए ये बुकिंग अमाउंट ही प्रीमियम है। जब आप शेयर बाज़ार में future ऑप्शन की बात करते हैं तो ये दस हज़ार बुकिंग अमाउंट को options का प्रीमियम अमाउंट है, इतना याद रखिए। अब चलिए एक शेयर बाज़ार का example लेते हैं। आपको एक ऐसी टीवी कंपनी पसंद आती है जो कि अगले महीने अगले पाँच साल के आईपीएल राइट्स के लिए बिड करने वाली है बीसीसीआई के पास। यानी आपको ये चांस है कि अगले महीने पाँच साल तक टीवी पर आईपीएल का ठेका इस टेलीविज़न कंपनी के पास मिल जाएगा। तो आज इस टेलीविज़न कंपनी के शेयर सौ रुपये के हैं। आपको ये लगता है कि अगर इस कंपनी को आईपीएल का ठेका मिल जाए तो इस कंपनी को बहुत मुनाफा मिलेगा और मार्केट का शेयर बढ़ जाएंगे, तो इस शेयर का दाम सौ से बढ़कर दो सौ रुपये हो जाएगा। लेकिन आप सीधा जाके सौ रुपये में शेयर खरीदना नहीं चाहते हैं, क्योंकि आपको क्या डर है कि दो और कंपनियों ने भी बोली लगाई है कि ऐसे में अगर इस कंपनी को नहीं मिली आईपीएल की बोली तो ये सौ रुपये जो बढ़कर इस उम्मीद में हुआ है वो हो सकता है कि आईपीएल का राइट मिल जाए तो वो धराशायी होकर पचास रुपये भी जा सकता है। तो अब आप इस दुविधा में फंस गए हैं कि आपको पता है कि आई आईपीएल के राइट्स मिल गए तो सौ का दो सौ हो जाएगा, लेकिन नहीं मिलेगा तो सौ का पचास भी हो जाएगा। तो आप पचास रुपये का रिस्क लेना नहीं चाहते, तो अब आप क्या करेंगे? तो फिर से आप वो कार और शोरूम वाला example को इस example के साथ मिक्स करते हैं। मान लीजिए कि मेरा कार तो नहीं, शेयर बेचने का शोरूम है, तो आप मेरे शोरूम आते हैं, आपको एबीसी कंपनी जो टेलीविज़न वाली कंपनी है इसका शेयर पसंद आता है, लेकिन यही डर है कि आईपीएल का रेट मिला तो वो दो सौ, नहीं मिला तो पचास, तो आप लेने से हिचकिचा रहे हो। तो मैं आपको क्या बोलता हूँ कि ठीक है, एक महीने बाद अगर आई जब आईपीएल की बिडिंग होती है, आज है एक तारीख, तो तीस तारीख को आईपीएल की बिडिंग है, तो मैं आपको वो बिडिंग के बाद यानी एक फरवरी को ये शेयर दूंगा। जब बिडिंग हो चुकी होगी, चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी एक तारीख के बाद, मैं आपको सौ रुपये में शेयर दूंगा, आज शेयर का दाम सौ रुपये है, मैं आपको सौ रुपये पे लेना है, मैं आपको एक तारीख पे सौ रुपये पे दूंगा। चाहे आईपीएल का राइट मिले और चाहे शेयर दो सौ हो जाए तो भी मैं आपको एक तारीख में सौ रुपये पे दूंगा, चाहे शेयर का दाम गिरे तो भी मैं आपको सौ रुपये पे ही शेयर आप मुझसे ख़रीदना पड़ेगा। ये मैं आपको ऑप्शन देता हूँ। बदले में आप मुझे बीस रुपये आज दे दो और इस शेयर की एक महीने बाद की बुकिंग करा लो, जैसे कार की बुकिंग कराई जाती है वैसे कार का जो बुकिंग अमाउंट था वैसे ही शेयर का आप बुकिंग अमाउंट बीस रुपये मुझे दे दो और बदले में एक महीने बाद जो भी शेयर का दाम होगा आप मुझसे वो शेयर ले लेना। अब एक महीने बाद उस कंपनी का आईपीएल के राइट्स नहीं मिलते हैं और वो शेयर गिर के पचास रुपये हो जाता है। तो अब आप सोचिए, अगर मैंने शेयर सौ रुपये में ख़रीद लिया होता और वो शेयर सौ का पचास हो जाता तो मेरा कितना लॉस हो जाता, पचास रुपये का। लेकिन मैंने क्या किया, मैंने शेयर नहीं लिया, मैंने शेयर की बस बुकिंग की थी एक प्रीमियम देके, ता कितना प्रीमियम दिया था, बीस रुपये। तो अब जब शेयर पचास रुपये का है तो मेरे पास ये राइट है कि मैं उसे सौ रुपये में ख़रीद लूँगा एक महीने बाद। लेकिन मैं क्यों ख़रीदूँगा, अब तो पचास का हो गया, अब मैं पचास रुपये क्यों ख़रीदूँ। तो मैंने नहीं ख़रीदा, वो जो बुकिंग करी थी उस बुकिंग को मैंने जाने दिया, टोकन के रूप में डूब जाने दिया। तो मेरा नुकसान कितने का हुआ, केवल बीस रुपये का जो मैंने बुकिंग करी थी। अगर मैं शेयर ले लेता तो मेरा नुकसान होता पचास रुपये का। तो ऑप्शन के ज़रिए होने वाले नुकसान को मैंने बहुत कम कर दिया, पचास रुपये के बदले केवल बीस रुपये ही मेरा प्रीमियम का नुकसान हुआ। तो अब आप सोच रहे होंगे अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा तरीका है अपने नुकसान को कम करने का, काट करने का, रोक लेने का। ऑप्शंस तो बहुत अच्छा है ऐसे में। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि future और ऑप्शन में क्या रिस्क है, क्या डेंजर है, वो मैं अगले वीडियो में आपको बताऊँगा। लेकिन अभी आप ज़रा ये सोच लीजिए कि इस केस में आपका लॉस कैसे कम करें। लेकिन मान लीजिए कि अगर आपको ठेका मिल गया होता आईपीएल का और शेयर सौ से दो सौ रुपये हो गए होते तो क्या हुआ होता। आपने तो बीस रुपये प्रीमियम दिया हुआ है, एक महीने बाद मैं सौ रुपये में मुझे शेयर मिल जाएगा। अब आप एक तारीख को सौ रुपये देंगे और शेयर ले लेंगे। अब शुरू में आपने बीस रुपये प्रीमियम दिया और अभी सौ रुपये दिया, यानी एक सौ बीस रुपये आपने दिया और आपको दो सौ रुपये का शेयर मिल गया, यानी कि आपका अस्सी रुपये का मुनाफा हुआ। अब जिस तरीके से हमने पिछले example में ऑप्शन का लॉस कम हुआ, उसी तरीके से अगर आपने डायरेक्ट डायरेक्ट शेयर लिया होता तो इस केस में आपको मुनाफा भी कम होता। अगर आपने एक महीने पहले सीधा शेयर ले लिया होता तो आपको टोटल कॉस्ट होती सौ रुपये, तो इस केस में आपकी टोटल कॉस्ट आई एक सौ बीस रुपये। तो बीस रुपये आपने प्रीमियम दिया था, इस हक है तो शेयर लें या ना लें, तो हक की कीमत थी बीस रुपये और फिर आपको ये हक मिला था सौ रुपये में कि आप एक महीने बाद सौ रुपये पे शेयर खरीदने का हक मेरे पास है।
तो अब आपको सौ रुपये भी देने हैं, तो अब आपकी कॉस्ट हो गई एक सौ बीस रुपये। तो अब जहाँ पहले आप डायरेक्ट वो शेयर खरीदते तो सौ रुपये में मिलता, अब वो अस्सी रुपये हो रहा। हालांकि इसमें लॉस को काटा जा सकता है, लेकिन उसी तरीके से मुनाफा भी इसमें कटता है डायरेक्ट शेयर के मुकाबले, अगर हम ऐसा सिंपल कंपैरिजन लें तो। लेकिन options में क्योंकि बहुत सारे अदर फैक्टर्स आ जाते हैं जो कि हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे, तो आप समझें कि क्यों options को बहुत रिस्की माना जाता है और क्यों इतना ज़्यादा उसके बावजूद लोग उसके प्रति आकर्षित होते हैं और खूब ज़्यादा ऑप्शन ट्रेडिंग दुनिया के हर बड़े शहर में ऑप्शन ट्रेडिंग होती है। इसके रीज़न, रिस्क, बेनिफिट्स ये मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। तो मैं फिर से इसमें इंपॉर्टेंट बात दो है। पहला कि future कॉन्ट्रैक्ट में आप जहां आपके ऊपर ऑब्लिगेशन है कि अगर आपने वो कॉन्ट्रैक्ट बेचा नहीं है तो एक्सपायरी के दिन आपको उसको ऑनर करना है, आपको वो शेयर खरीदना ही है। options में आपके पास ऑप्शन है कि आप चाहें तो ख़रीदो, चाहे तो मत खरीदो, और आपका प्रीमियम का पैसा तो वो पहले ही ले चुका है, वो डूब गया। अगर आप शेयर खरीदते हो तो आपको सौ रुपये और देने हैं, जो आपने कॉन्ट्रैक्ट लिया था उसके हिसाब से। नहीं खरीदते हो तो आपके वो प्रीमियम का बीस रुपये डूब गया। तो फ्यूचर्स में आप एक महीने बाद की परिस्थिति देखकर समय के हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको ऑप्शन को एक्सपायर होने देना है, वेस्ट जाने जाना है, या फिर आपको सच में वो शेयर खरीदना है। ये मेजर डिफरेंस है। सेकंड, इसमें मेन डिफरेंस ये है कि, कि जो मैक्सिमम आपका लॉस है वो उतना ही है जितना कि आपने प्रीमियम दिया, क्योंकि अगर शेयर जीरो भी हो जाता है तो आप मना कर दोगे कि मैं वो नहीं लूँगा, तो चाहे तो खरीदो चाहे तो ना खरीदो। जैसा, जैसे कि example से समझ लेते हैं कि सौ रुपये का शेयर पचास हो गया तो आपने नहीं खरीदा, तो आपके पास ऑप्शन था नहीं खरीदने का, तो आपको बीस रुपये का प्रीमियम का ही लॉस हुआ। मान लीजिए कि सौ रुपये का शेयर बीस भी हो जाता है तो भी आप नहीं खरीदते हैं, तो भी आपका कितना लॉस होता है, प्रीमियम का ही लॉस होता है, तो जो बर्बाद गए। तो चाहे शेयर कितना भी गिर जाए आपका लॉस उतना ही होगा जितना कि आपने प्रीमियम का पेमेंट किया है, क्योंकि जिस भाव पे आप खरीदोगे, जिस कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो अगर वो सौ से नीचे है तो आप खरीदोगे ही नहीं, तो आप खरीदोगे नहीं, आप मार्केट से ले लोगे। तो ऐसे में लॉस मिटिगेट करने, लॉस मैक्सिमम लॉस का मिटिगेट करने के लिए options का यूज़ हो रहा है। तो अब हम जानते हैं कि ये Call ऑप्शन और PUT Option क्या होता है। अभी तक जो मैंने आपको एग्जांपल्स दिए, जहां ये था कि एक महीने बाद आपके पास ये ऑप्शन है कि आप कोई शेयर खरीद सकते हैं या नहीं खरीद सकते हैं, या यानी कि आप किसी शेयर को Call कर सकते हैं, ये शेयर मुझे दे दो, Call कर रहे हैं, वो होता है Call ऑप्शन, जिसमें आपके पास ऑप्शन है कि आप एक महीने बाद उस शेयर को या तो ख़रीद लें या ना ख़रीदें। ये है Call ऑप्शन। इसका ठीक उल्टा, जिसमें आपको ये ऑप्शन होगा कि आप कोई शेयर बेच दें या ना बेचें, उसे कहते हैं PUT Option. PUT Option का आपको एक example दे देता हूँ। जिस कंपनी पे आपको उम्मीद थी कि सैटेलाइट राइट्स मिल जाएंगे, आपको ज़्यादा उम्मीद उस बात की थी, उसलिए आपने ये राइट्स खरीद लिया। एक महीने बाद चाहे उस शेयर का दाम कुछ भी हो, आप शेयर सौ रुपये में ख़रीदने का मौका मिलेगा। अब इसका उल्टा क्या हो सकता है? आपको उम्मीद है कि ये शेयर का दाम गिर के गिरेगा और ज़्यादा गिरने के ज़्यादा चांसेस हैं कि इसे वो राइट नहीं मिलेंगे। एक महीने बाद आपके पास क्या ऑप्शन होगा कि आप चाहें तो इस शेयर को बेचें और सामने वाले को ख़रीदना पड़ेगा, आप चाहें तो ना बेचें, आपकी मर्ज़ी। अगर आप चाहेंगे बेचना है तो उसे वो ख़रीदना पड़ेगा। जैसे कॉल में आपने चाहा कि मुझे ये शेयर एक महीने बाद चाहिए तो सामने वाले को आपको देना पड़ेगा, तो जिस पे ये बाउंडेशन रहता है। जैसे कि आपके पास तो ऑप्शन है, कॉल ऑप्शन में आप ख़रीदें या ना ख़रीदें, PUT Option में आप बेचें या ना बेचें, तो आपके पास ये ऑप्शन है, तो आप कहलाएंगे ऑप्शन होल्डर। लेकिन सामने वाला अगर कॉल ऑप्शन है ख़रीदना चाहते हैं तो उसे बेचना पड़ेगा, अगर PUT Option है तो बेचना चाहेंगे तो उसको ख़रीदना पड़ेगा। उस पर बाउंडेशन है, जिसके बाद ऑप्शन नहीं है, जिसको अपनी आपकी इच्छा के हिसाब से काम करना ही पड़ेगा, उससे उसे कहते हैं ऑप्शन राइटर। तो ये तो हुई एक चीज़ कि आप एक्सपायरी के समय अपना राइट कैसे बेच सकते हैं, चाहे तो करें चाहे तो ना करें। दूसरा दूसरा बिल्कुल future की तरह आप चाहें तो उस ऑप्शन को एक्सपायरी के पहले ही किसी और को बेच सकते हैं। तो वो बीस रुपये का आपने जो प्रीमियम दे के टोकन मिला है, जिसके बदले आपको एक महीने बाद सौ रुपये का शेयर आप खरीद सकते हैं। आप चाहें तो एक महीना मत रुकें और उस टोकन को किसी और को देते हैं। तो कई लोग एक्सपायरी तक रुकते हैं, कई लोग एक्सपायरी के पहले ही टोकन को शेयर का दाम उसके हिसाब से उस टोकन को पहले ही बेच देते हैं। तो ये दोनों तरीके आपके पास ऑप्शंस में भी अवेलेबल हैं। ये तो ही future और ऑप्शन की। अब मैं आपको अगले वीडियो में इसके एडवांस कंसेप्ट के बारे में बताऊंगा, इसके बेनिफिट्स, क्यों लोग इसे करते हैं, क्या लेवरेज में फ़र्क पड़ता है, ये सब मैं डिस्कस करूंगा। दोस्तों आशा करता हूं आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।